हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे PKC vs VCC के बीच में जो अगला टी टेन का मैच होने वाला है। इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों की पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ, कौन से प्लेयर किस ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे। दोस्तों पीकेसी के team ने चार मैचेस अभी तक खेल चुके हैं। मैं आपको बताऊंगा कि चारों मैचेस में कौन से प्लेयर ने ओपन करा है, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं। दोस्तों सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर, साथ ही साथ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट चॉइस मैं आपको देने वाला हूं, जिसके मदद से आप इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार team बना सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को एक बार अंत तक ज़रूर वॉच करना, अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक जरूर कर देना। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको एक बार सिलेक्ट ज़रूर कर लेना, ताकि आने वाले जो टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो है आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचेगा जैसे ही वीडियो अपलोड होता है और आपको सारी जानकारी मिलेगा। दोस्तों अगर stats हमारे पसंद आते हैं तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, तो वीडियो को एक लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो करीबन यहाँ पे काफ़ी यूज़र्स ने ज्वाइन कर लिया है और आपके हेल्प करने के लिए है। लाइनअप के बाद क्या होता है ना कि अगर कोई भी चेंजेस होता है और कोई भी अपडेट आता है हमारे पास तो वो team मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देता हूँ। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मैंने दो जगह लिंक शेयर कर दिया है, किसी में भी क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए अब stats की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। फ्रेंड्स ये जो मैच है सिबन क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा, आपको पता होगा इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं। और यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं, जिस प्रकार मैचेस हुआ है मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ के जो ग्राउंड है दोस्तों पीकेसी के team के जो यहाँ पे आ, मतलब आ, जिन्होंने team अभी ने खेला है दोस्तों चार मैचेस, उसके बेसिस पे भी आपको समझ में आएगा कि सौ रन के आसपास आंकड़ा आपको इजी देखने को मिल जाएगा और पाँच छः सात आठ मतलब लगभग पाँच से ऊपर विकेट गिरते हैं मैचेस में अगर आप देखेंगे तो। चलिए पीकेसी के team की बात करते हैं पहले। तो पहले मैच के अंदर पीकेसी के team यहाँ पे जीता है, आप देख सकते हैं। दूसरे मैच में अगर आप देखोगे तो पीकेसी की team यहाँ पे भी विन करते हुए आए हैं। थर्ड मैच के अंदर देखोगे तो यहाँ हालांकि लॉस किया है और लास्ट मैच में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जीतते हुए आए हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो चार मैच खेला है, तीन मैच जीता है दोस्तों और एक मैच लॉस करते हुए आए हैं। पीकेसी के team काफ़ी मजबूत team है दोस्तों और इनसे आप मैक्सिमम खिलाड़ियों को ले सकते हैं, लेकिन VCC की भी team की पहले देख लो।
ये जो team है पहला मुकाबला लॉस करा था, दूसरा मुकाबला में काफ़ी बढ़िया टारगेट सेट करा था 135 रन का, जो कि एसीटी के team ने चेज नहीं कर पाए, तो यहाँ पे वीसीसी की team विन करा है। दो मैच खेला है, एक मैच जीता है और एक मैच लॉस करते हुए आए हैं। अब रहा बैटिंग ऑर्डर की बात दोस्तों, यहाँ पे जो है नवीद हसन, नवीद हसन दोस्तों यहाँ पे team के ओपन करते हैं, राइट हैंड बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों, और पहले मैच के अंदर चार रन बनाए थे, दस रन खर्च किए थे, कोई विकेट इनको नहीं मिला। दूसरे मैच के अंदर जीरो रन, एक विकेट निकाले दस रन चौदह रन खर्च करते हुए। फिर आठ रन बना के दो विकेट निकाले, बीस रन खर्च किए थे यहाँ पे। फिर तेरह रन बनाए दोस्तों यहाँ पे और तेरह रन खर्च भी किए थे, दो ओवर की गेंदबाजी विकेट नहीं निकाल पाए थे। ये जो प्लेयर है दोस्तों team के ओपन भी करेंगे, प्लस आपको एक से दो ओवर गेंदबाजी भी करेंगे करते हुए नजर आएंगे। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 25 रन बना के दोस्तों पाँच तीन विकेट निकाल चुके हैं। ये खिलाड़ी को ज़रूर ट्राई करना, आपके लिए बेस्ट रहेंगे। मोहम्मद कसीम जो कि राइट हैंड बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए तेरह रन, दूसरे मैच के अंदर इक्कीस रन, फिर बीस रन बना के एक विकेट, फिर छः रन बना के तीन विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो साठ रन बना के चार विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों, जो ये बहुत शानदार पिक रहेगा, बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करेंगे, इन दोनों को ज़रूर ट्राई करना। बाकी शदनान खान की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 42 रन, 28 रन खर्च किए, यहाँ पे कोई विकेट नहीं मिला। फिर बैटिंग बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा था, फिर बैटिंग से फ्लॉप लेकिन बॉलिंग से दो विकेट निकाले हैं, फिर बारह रन स्कोर करा है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 54 रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं। तो ये भी काफ़ी मजबूत खिलाड़ी है दोस्तों, इन स्टार्टिंग के तीन खिलाड़ी आपके team में होना ज़रूरी है। अमर नीम team के कैप्टन है, पहले मैच के अंदर दोस्तों सेकंड राउंड पे खेलते हुए नौ रन, फिर छः रन, फिर जीरो रन स्कोर करा है, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। कमरन नीम को ड्रॉप करेंगे, इनका भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। कमरन शाहजाद ये छः नंबर पे खेलते हुए चार रन स्कोर करा, इनको मैं ड्रॉप करूंगा। मोहम्मद अजमाल की बात करेंगे, चार नंबर पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर ग्यारह रन, कोई विकेट नहीं मिला। फिर यहाँ पे बैटिंग से फ्लॉप लेकिन बॉलिंग से एक विकेट निकाले हैं, फिर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं सत्रह रन खर्च करते हुए। दोस्तों ये जो खिलाड़ी है ये भी दो ओवर कंफर्म गेंदबाजी करेंगे, प्लस चार नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, यानी कि मिडिल ऑर्डर पे बल्लेबाजी के साथ साथ ये दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे और इसे ज़रूर ट्राई करना। बाकी अदनान सर की नर्सरी की बात करते हैं दोस्तों, ये जो प्लेयर है ना तेईस रन खर्च किए थे पहले मैच के अंदर, ठीक है, कोई भी सफलता नहीं मिला। फिर एक रन बनाए थे यहाँ पे दोस्तों, एक विकेट निकाला सत्ताईस रन खर्च करते हुए, हालांकि लास्ट मैच के अंदर सफल रहा ये। बाकी इमरान गोरिया की बात करेंगे, थर्ड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे दो रन, फिर यहाँ पे चौदह रन स्कोर कराया, थर्ड राउंड का प्लेयर है ये। बाकी यहाँ पे अबुशिन की बात करेंगे दोस्तों, पाँच नंबर पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर चार रन, एक विकेट निकाले, तेरह रन खर्च करते हुए। फिर फोर्टी नाइन रन बनाए थे दोस्तों, तेईस रन खर्च के कोई विकेट नहीं मिला। फिर सात रन बनाए थे, अट्ठाईस रन खर्च किए थे, यहाँ कोई विकेट नहीं मिला। फिर एक रन बनाए इसमें दोस्तों, दो विकेट निकाले, दो रन खर्च करते हुए। ये भी खिलाड़ी बहुत मजबूत है दोस्तों, जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करते हुए दिखेंगे, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, ये भी आपके लिए बेस्ट रहने वाला है।
बाकी Shinwari right right arm faster bowler है, पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर दो विकेट निकाले हैं, फिर यहाँ पे एक रन बना के एक विकेट, फिर लास्ट मैच के अंदर भी फ्लॉप रहा है। ये भी टू ओवर गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, राइट आर्म फास्टर बॉलर है। बाकी सिकंदर हयात पहले मैच के अंदर ग्यारह रन, फिर छः रन, फिर आठ रन बना के दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल पच्चीस रन बना के दो विकेट इन्होंने निकाल चुके हैं। बाकी उमर गुज्जर ये पाँच रन बनाए हैं। और यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे रोहुल्ला के बारे में, ये इक्कीस रन स्कोर कराया दोस्तों, पूरे सीरीज के अंदर एक ही मैच खेला है, तो ध्यान रखना। तो ये पीकेसी का डिटेल्स है, ठीक है, अपने पाकिस्तान सीसी का बैटिंग ऑर्डर है, लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। तो आप इसके बेसिस पे प्लेयर्स को लेते हुए चलो, ग्रैंड लीग ग्रैंड लीग के team क्रिएट करते हो उसके बेसिस पे, स्मॉल लीग के team क्रिएट करते हो उसके बेसिस पे आप team में प्लेयर्स को team में लेते हुए चलो, ठीक है। अब रहा दोस्तों यहाँ पे VCC के team के बारे में, तो मार्क सिम्पसन प्रकार जो कि team के आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए सत्ताईस रन स्कोर करा, एक विकेट निकाले, ठीक है। दूसरे मैच के अंदर आठ रन बना के दो विकेट निकाले। ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, जो team के ओपन भी करेंगे प्लस दो ओवर गेंदबाजी भी करेंगे। ये आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, जो यहाँ पे बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट हैं। डैनियल की बात करेंगे, ये ओपन करेंगे दोस्तों। पहले मैच के अंदर यहाँ पे तीन रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला नहीं मिला, फिर चौबीस रन बना के एक विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ओपन करते हुए दो रन बनाए दोस्तों, या ओपन करते हुए और दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए बहुत शानदार खेला है। पहले मैच के अंदर तीन रन, फिर यहाँ पे चौबीस रन, मतलब अच्छे खेल सकते हैं। टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ये बेस्ट है। अब्दुल्ला की बात करेंगे ना, ये फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर पैंतीस रन बनाए, तीन विकेट निकाले, दो ओवर की गेंदबाजी में उन्नीस रन खर्च किया था इन्होंने। फिर यहाँ पे बत्तीस रन बना के दो विकेट निकाले हैं दोस्तों। ये बहुत शानदार प्लेयर रहने वाले लास्ट मैच और इसके पहले मैच के अंदर जिस प्रकार इन्होंने पॉइंट्स दिया है ना, कैप्टनसी के लिए सबसे ज़्यादा सिलेक्शन इसी के पास होगा और रीज़न भी है और अच्छे प्लेयर भी दोस्तों, इनका एक्सपीरियंस भी काफ़ी बढ़िया है। Arsalan Arif third second down पे खेलेंगे, तेरह रन स्कोर कराया। जवीद जडरन यह राइट आर्म फास्टर बॉलर है, पहले मैच के अंदर थर्ड डाउन पे खेलते हुए बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा है। फिर फोर्टी टू रन बना के एक विकेट निकाले हैं दो ओवर की गेंदबाजी में दोस्तों। ये बल्लेबाजी गेंदबाजी ये भी करेंगे। वहीं बात करेंगे नवीन के बारे में, फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर एक रन बना के दो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे दोस्तों तो दो बार ये गेंदबाजी कर चुके हैं, जो कि अच्छी गेंदबाजी कर दोनों दोनों मैच के अंदर ये दो दो बार गेंदबाजी कर चुके हैं और अभी तक तीन विकेट निकाल चुके हैं। तो ये भी एक अच्छे प्लेयर, इनको ट्राई कर सकते हैं। नॉरिश team के कैप्टन है, विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, पांच नंबर पे खेलते हैं। इनको ड्रॉप करना, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। हिमांशु झा ये राइट हैंड बैटिंग करेंगे, लेकिन अभी बल्लेबाजी गेंदबाजी नहीं करा है। मुनीब को भी ड्रॉप करेंगे दोस्तों, हमीद खान को ड्रॉप करते हुए नजर आएंगे, इनका भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। और यहाँ पे जीसन अरीफ को भी यहाँ पे इन्होंने उन्नीस रन स्कोर करा है पूरे सीरीज के अंदर, इनका भी रिकॉर्ड मुझे कुछ खास नहीं लगा है।
तो देखो ये, ये रिकॉर्ड है, ठीक है, ये डिटेल्स है जो आप देख रहे हैं दोस्तों दोनों ही टीमों का। देखो मेरा काम है वीडियो के अंदर मैं सही इन्फॉर्मेशन लेके आऊँ सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ, वो लेके आता हूँ। अभी जो मैं team बनाऊंगा सेम कॉपी नहीं करना है, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूं दोस्तों कि किसी के भी team आपको डिटो कॉपी नहीं करना है। हाँ, आप आठ से नौ खिलाड़ी के साथ जा सकते हैं, बाकी एक दो खिलाड़ी खुद से भी चेंज कर सकते हो, क्योंकि जो stats मैंने आपको प्रोवाइड करा है उसी के बेसिस पे मैंने ग्यारह प्लेयर्स को लिया है अपनी team के अंदर, जो भी आगे आपको बताऊंगा। आप भी दोस्तों stats को देख रहे हैं, अब इसमें से आपको जो भी चेंजेस करना है एक दो खिलाड़ी को चेंज जरूर करना, ठीक है। अब चलिए मैंने आपको आपके लिए एक team क्रिएट करके रखा है बिफोर लाइनअप, उस team की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपर से। तो यहाँ पे ए नीम को मैं ट्राई करूंगा, जो पीकेसी के team के तरफ से ये खिलाड़ी team के टॉप ऑर्डर पे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। मैंने इनका रिकॉर्ड दिखाया, बहुत शानदार प्लेयर है क्यू नॉरिस। और यहाँ पे दोस्तों ए अरीफ, इनका रिकॉर्ड मुझे उतना अच्छा नहीं लगा अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुआ है। VCC के team ने दो मैचेस खेला था, मैंने आपको रिकॉर्ड दिखाया, पाँच नंबर पर तीन नंबर पर खेलते हैं। बाकी ए नीम का रिकॉर्ड मुझे काफ़ी बेटर लगा, मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ। ए नीम जो कि काफ़ी बढ़िया खेल सकते हैं दोस्तों, इस वजह से मैं इनको ट्राई करूँगा। और ये जो खिलाड़ी है पीकेसी की team की तरफ से नजर आएंगे, तो ए नीम को देखते हैं। अबर नीम जो कि सेकंड राउंड पे खेलेंगे, ठीक है, team के कैप्टन भी है, हालांकि कुछ बड़ा स्कोर कर नहीं पाए अभी तक के मैचेस के अंदर, लेकिन अच्छी बात यह है कि team के कैप्टन है, थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको भी देखने को मिलेगा। तो चलिए इनको ट्राई करते हैं। बाकी जो जीएल के team क्रिएट करते हैं, ए अरीफ या फिर क्यू नॉरिस के साथ जा सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना ओनली जीएल प्लेयर। अब रहा बैटिंग की बात, तो मैंने चार बैट्समैन को ले रखा है। एस हयत बेस्ट रहने वाले हैं दोस्तों VCC के team की तरफ से, ये भी team के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे, ओपन करते हैं। और एम कसीम को मैं ट्राई करूंगा। ये जो तीन खिलाड़ी है बैटिंग सेक्शन में तो आपके team में होना जरूरी है। बाकी एम सिम्पसन, ये प्लेयर ध्यान रखना। VCC के team की तरफ से मैंने चार खिलाड़ी को ले रखा है, बैटिंग सेक्शन से मैंने चार खिलाड़ी को ले रखा है, जिसमें से VCC के दो खिलाड़ी है, पीकेसी के team की तरफ से दो खिलाड़ी है, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोस्तों ये तीनों बेस्ट हैं। एम सिम्पसन को भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी team को ओपन करते हैं। कसीम भी बहुत बढ़िया खेले पूरे सीरीज के अंदर। अब रहा ऑलराउंडर की बात, तो मैंने दो ऑलराउंडर को ले रखा है दोस्तों। एस खान, ये बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं यहाँ पे एन सदीक हसन को ट्राई करूंगा, ये भी ये भी दोस्तों बहुत बढ़िया प्लेयर है, मैंने कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इनको भी बेस्ट बताया था। बाकी और यहाँ पे बॉलिंग में देखोगे चार बॉलर पीकेसी के team के तरफ से दोस्तों यहाँ पे मैंने दो बॉलर्स को ले रखा है, जे जडरन और यहाँ पे VCC के team के तरफ से यहाँ पे ये भी बहुत बढ़िया गेंदबाज है और इनको भी मैं ट्राई करूंगा जो कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करें। कैप्टनसी भी ये मैंने बेस्ट बताया था जो फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, ठीक है। बाकी जो जीएल के लिए डिफरेंशियल पिक चाहते हैं तो यहाँ पे एम अजमाल को ट्राई कर सकते हो जो बहुत बढ़िया गेंदबाज है, तो इनको भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अब रहा दोस्तों कैप्टनसी की बात, तो मैंने पहले कहा था ये बेस्ट रहेंगे, टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी भी करते हैं और ये भी बहुत शानदार रहने वाले हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करते हैं दोस्तों। अब आपके लिए जो डिफरेंशियल पिक है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आप इनके साथ जा सकते हैं। यहाँ पे सदीक हसन को ट्राई कर सकते हो या फिर दोस्तों यहाँ पे एस हयत या फिर एम कसीम को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए थोड़ा डिफरेंशियल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए चॉइस है।
तो ये जो team है ये मेरे साइड से team है दोस्तों, अगर आपको इसमें कोई भी चेंजेस करना है तो आप कर सकते हैं, मैंने आपको रिकॉर्ड दिखा रखा है। stats अगर आपको हमारा पसंद आया दोस्तों, जरा भी हेल्प मिला है इस वीडियो से, तो वीडियो को लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। Thanks for watching.